दोस्तों इस वीडियो में हम एक tricky question लेकर आए हैं। देखिए ये है क्वेश्चन, बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही जबरदस्त है। लिखा गया है ए बी और ए बी को गुना किया गया है बी ए से, गुना करने के बाद प्राप्त हुआ है 5092 और आपसे पूछा गया है कि ए और बी का वैल्यू क्या होगा, निकालने के लिए कहा गया है। देखिए यहां पर आपको ध्यान देने की बात यह है कि ए और बी क्या है, टू डिफरेंट डिजिट्स हैं। क्लियर। चलिए अब अगर यहां पर ए और बी का मान निकालना है, यानी अंकों का मान निकालना है, तो आपके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता यह है कि आप समीकरण बनाइए, उसके बाद में वैल्यू निकालिए, मान निकालिए। लेकिन वो जो है प्रोसेस कंसेप्ट वाला, वो बहुत ही ज्यादा लेंदी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ए को गुना फिर ए बी से करेंगे, फिर समीकरण बनेगा, फिर बी को गुना इससे करेंगे उससे समीकरण बनेगा, फिर ये दोनों को ऐड करेंगे उससे समीकरण बनेगा, स्क्वायर वगैरह में समीकरण आ जाएगा, सॉल्व करेंगे तो बहुत ही ज्यादा लेंदी हो जाएगा, टाइम ज्यादा व्यतीत होगा। और दूसरा तरीका जो मैं बताने वाला हूं इस वीडियो में, वो बहुत ही अच्छा है, शॉर्टकट विधि है। अगर आप समझ जाएंगे तो ऐसे सवालों को आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। तो देखिए क्या है, यहां पर अगर आपको कोई भी संख्या को किसी संख्या से गुना करनी हो तो क्या करते हैं आप, जैसे ऊपर वाला संख्या है वो है तो है, ठीक है, दो अंक है, तीन अंक है, चार अंक है, जो भी है। अब नीचे वाला संख्या का जो इकाई अंक होता है उससे क्या करते हैं, सभी ऊपर वाला संख्या के सभी अंकों से गुना करते हैं, है कि नहीं। उसके बाद में फिर यहाँ पर कट लगाते हैं, फिर जो दहाई वाले अंक होता है उससे फिर सबको गुना करते हैं। ये गुना का प्रोसेस है, है कि नहीं। तो यहां पर देखिए, जैसे कि यहां पर क्या है, ए और बी है। चलिए यहां पर लिखते हैं ए बी। सबसे पहले आप करते क्या हैं, सॉरी, ए और बी है। अब ए बी को गुना सबसे पहले किससे करेंगे, ए से करेंगे, है कि नहीं। अब जब गुना किया गया यहां पर, इस ए से दोनों को गुना किया गया तो कितना आया, 402 आया। कितना आया, 402 आया। अब ये 402 क्यों आया भाई, क्या वजह है यहां पर? देखिए यहां पर आपको एकदम समझना है, एकदम ध्यान से समझना है। एक चीज आप हमें यह बताइए कि ये बी है भाई, इसका प्लेस वैल्यू बी ही रहेगा, लेकिन जैसे हम ए के पास जाएंगे, देखिए ये इकाई अंक हुआ और ये क्या है, दहाई अंक है। तो अगर यहां पर 5 होगा, ए का मान अगर 5 होगा तो वो 5 नहीं, उसका प्लेस वैल्यू 5 नहीं है, वो 50 है, ठीक है। अगर यहां पर ए है तो इसका प्लेस वैल्यू अगर कहा जाएगा तो क्या है, 10 ए है। क्लियर, क्योंकि ये दहाई अंक है। जैसे कि हम लिख दिए एक संख्या 56, ये तो 6 है, ये तो आप जान रहे हैं इकाई अंक। ये दहाई जो यहां पर आप 5 बोल रहे हैं तो भाई इसका लोकल वैल्यू 5 है, लेकिन अगर प्लेस वैल्यू की बात की जाए तो एक्चुअली ये 50 है, क्योंकि दहाई अंक है, ठीक है। क्या है, 50, तो 50 और 6 कितना हुआ, 56 हुआ, ठीक है। अगर इस तरह से रहता 163 है कि नहीं। अब यहां पर अगर एक का प्लेस वैल्यू पूछा जाएगा तो कितना है, 100 है, क्योंकि ये सैकड़ा वाला अंक है, इकाई दहाई सैकड़ा, ठीक है, ये 100 है और ये 6 नहीं है। अगर इसको हम क्या बोलते हैं, लोकल वैल्यू अगर बोलेंगे तो फिर 6 है, लेकिन अगर प्लेस वैल्यू स्थानीय मान अगर बोलेंगे तो 60 है, ठीक है। तो 100 फिर 60 और ये वाला 3, 163 हो गया। वैसे इसी तरह 1000 लाख इस तरह से होता है।
चलिए ये तरीका हुआ। अब यहां पर इसका मतलब क्या हुआ भाई, ये वाला तो ए नहीं 10a है। अब यहां पर ए को गुना अगर 10a से करेंगे, ए को गुना किससे करेंगे, 10a से करेंगे, तो कितना आना चाहिए? अगर ए को गुना हम 10a से कर देंगे तो यहां पर देखिए कितना आया है, 40 आया है। क्या आया? 40। अब ये 40 नहीं है, इधर एक और जीरो आप बैठा सकते हैं। ये बराबर यहां पर नहीं लिखिए, अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं। अप्रोक्सीमेटली कितना, यहां पर जो 40 है एक जीरो और बैठा देंगे तो कितना हो जाएगा, 400 हो जाएगा। कई लोग कंफ्यूज में होंगे कि यहां पर देखिए जब ये वाला अंक से इस अंक को गुना करेंगे, मतलब 10a से जब गुना करेंगे तो फिर यहाँ पर आप अप्रोक्सीमेटली 400 क्यों लिख दिए? एकदम लिखेंगे भाई, क्योंकि ये दहाई वाला अंक है, दहाई वाला अंक से गुना कर रहे हैं तो यहाँ पर ये वाला तो रहेगा ही रहेगा और ये वाला भी आ जाएगा, क्योंकि भाई इसी के लेफ्ट साइड में ये भी लिखा जा रहा है। अगर यहाँ पर 40 लिख रहे हैं तो ये वाला 40 तो नहीं है, जब 40 यहाँ बैठ गया तो ये 2 भी शामिल हो गया उसमें, एक्चुअली ये 402 हो गया, तो 402 नहीं हम 400 लिख दिए। चलिए अब यहाँ पर करना क्या है, अब यहाँ पर देखिए ये कटेगा, ये 0 एक 0 कट गया, तो यहाँ पर क्या बच गया, ए गुना में ए बराबर में क्या बच गया, बराबर में नहीं अप्रोक्सीमेटली बच गया 40, है कि नहीं, उससे कम ज्यादा थोड़ा मोड़ा हो सकता है। चलिए अब यहाँ पर ए का मान जो है आपको खुद रखना है और देखना है कि 40 आता है या फिर नहीं आता है उसके, या फिर उससे छोटा वाला आता है, ठीक है। जैसे अगर ए के जगह पर 5 रखेंगे तो यहाँ पर भी 5 रखना पड़ेगा, तो 5 पचे कितना होता है, 25 होता है, 5 पचे 25 होता है। अगर 6 रखेंगे तो 6 गुना 6, 6 6 36 हो जाएगा। अगर 7 रखेंगे तो 7 गुना 7 कितना हो जाएगा, 7 7 49 हो जाएगा। तो यहाँ देखिए 49 ज्यादा हो जा रहा है, 25 जो है ज्यादा छोटा हो जा रहा है, तो कुल मिलाकर के हमको लेना है क्या चीज, ये वाला 36, 36। क्लियर। अब 36 कब हम ले रहे हैं, कब, जब ए का मान 6 को रख रहे हैं, ए के जगह पर क्या रख रहे हैं, 6 रख रहे हैं, तब 36 आ रहा है। क्लियर। अब इसका मतलब ए का मान कितना हो गया, 6, यहां पर लिख देता हूं ए बराबर में हो गया 6, यहां से हम निकाल दिए, ठीक है, यही होगा एकदम 100% वही होगा, ठीक है, एकदम समझते जाना है प्रोसेस को। उसके बाद में बी का मान क्या होगा भाई, देखिए इसको क्या कीजिए, अब ए की जगह पर अगर 6 पता गया चल गया तो यहाँ 6 लिखिए, फिर यहाँ बी है तो बी लिखिए, ठीक है। उसके बाद में फिर ए की जगह पर क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। अब इसको गुना करने पर कितना प्राप्त हुआ है, 402 प्राप्त हुआ है। अब एक चीज हमें बताइए, जब 6 को 6 से गुना करेंगे 6 6 36 आया, लेकिन यहाँ पर लिखा कितना गया है, 40, 36 ना लिख करके 40 लिखा गया है, मतलब कि यहाँ पर शेषफल कुछ ऐड किया गया होगा, है कि नहीं, मतलब इससे क्या किया गया, इसको जब गुना किया गया होगा तो कुछ शेष बचा होगा, उस शेष को इसमें ऐड किया गया है, तो कितना ऐड किया गया, 4 ऐड किया गया, कितना, 4। अब जब इसको और इससे गुना किया गया तो यहाँ पर 2 आया है, इकाई अंक मतलब कि 2 होगा, और ये शेष जो शेष बचा होगा यहाँ पर ऐड करके लिखा गया था 6 6 36 और 4 40, है कि नहीं, और इकाई अंक यहाँ पर लिखा गया है। तो तरीका है, सिंपल सी बात है, मतलब कि 42 आना चाहिए कुल मिलाकर के। 6 को गुना अगर हम 20 से करेंगे तो 42 आना चाहिए। 42 कैसे आएगा, जब बी का मान 7 रहेगा तभी ना 6 7 42 होगा, मतलब बी का मान क्या हो जाएगा, बी बराबर में 7 हो जाएगा। देखिए हमको समझाने में थोड़ा सा वक्त लगा, देर लगा, लेकिन ये ज़्यादा भारी नहीं है, अगर खुद से आप प्रैक्टिस करेंगे तो फिर एकदम चुटकियों में बनेगा, एकदम 20-25 सेकंड के भीतर। क्लियर। तो देखिए यहाँ पर ए का मान 6 हो गया और बी का मान 7 हो गया। बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देख लीजिए, समझ में सब आ जाएगा और खुद से आप प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर कोई संख्या लिखिएगा, पहले गुना कर लीजिएगा, पहले क्या कर लीजिएगा, 2 अंकों वाली या 3 अंकों वाली संख्या गुना कर लीजिएगा, फिर वहाँ पर ए बी सी ये सब मान लीजिएगा और खुद से बनाने का प्रयास कीजिएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। प्रैक्टिस बहुत ही करना बहुत ही जरूरी है। तो चलिए, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। ए बी का मान जो है निकल गया, ए का मान 6 और बी का मान 7, मतलब कि वो जो संख्या है वो कितना है, यहाँ ए बी की जगह पर हो जाएगा 67 और यहाँ क्या हो जाएगा 76 हो जाएगा। क्लियर, कि बी की जगह पर यहाँ रहेगा 7 और 6, तो 76 नहीं हुआ। चलिए, तो आज के इतने ही, अब मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।